आपके सामने 120 मीटर लंबा शयोग पुल है जो तकनीकी कौशल, धैरियर और बियारो कर्मयोगियों के द्रिड संकल्प का एक और बहतरीन उदारण है ये पुल सबसे दुर्गम और कठिन सड़क, दर्बुक शयोग, दौलत बेग ओल्डी बरस्थित है इस पुल का उदेश्य शयोग नदी पर क्लास 70 डबल लेन संपर प्रदान करना है विस्तृत सर्वेक्षन करने के पाद एक मल्टी स्पैन स्टील सुपर स्ट्रक्चर ब्रिज को अंतिम रूप दिया गया इसके निर्मान में सबसे बड़ी जुनोती, खुली नीव और सब्स्ट्रक्चर का निर्मान करना था शयोग नदी की तेज धारा के बीच इसकी तलहटी से 4-5 मीटर मीचे खुदाई करना गर्मियों के दोरान उच्चे जलस्थर के कारण संभव नहीं था और सर्दियों में डबल शिफ्ट में दिन राद काम करने का एक मात्र विकल्प उपलग था शून्य से 35 डिगरी नीचे के तापमान पर जीवित रहना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनोती थी इस प्रतिकुल परस्थितियों में बीयारों के कर्मियोगियों ने बड़े धहरिय और दृड संकल्प के साथ अपनी कार्यक्षमता साबित की इन्होंने नकेवल भोगोलिक अवरोधों पर विजय प्राप्त की बलकी नवीन तरीकों का उप्योग करके खुदाई के दौरान बाढ़ की कठिन स्थिदियों पर भी विजय प्राप्त की इस सूपर स्रक्षर के निर्मान में विशेश प्रकार की चुनोतिया थी लंबे स्पैन का पुल होने के कारण इसे उचित संरेखन तथा इसके मीर्मान में उच्च मानों को को ध्यान में रखने की अवश्यक्ता थी इस पुल के बनने के सामरिक रूप से महत्वपूर्ण इस सडक पर सबसे बड़ी अर्चन दूर हो गई है ये निश्चित रूप से रुशी और परियतन को बढ़ावा देने के साथ इस शेक्र में सामाजिक आर्थिक विकास पर भी प्रभाव डालेगा